जय हिंद दोस्तों। दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे। दोस्तों जो मेरा आज का video है ये है डिफेंस पेंशनर पे। दोस्तों आज मैं आपको इस video में बताऊंगा sparsh के बारे में। दोस्तों जैसा आपको पता है कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने अपना एक नया प्रोग्राम शुरू किया है जिसका नाम है sparsh. इसे मैं एक सॉफ्टवेयर पैकेज भी बोलता हूं दोस्तों। दोस्तों अभी इसका काम प्रोसेस में है, अभी पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हुआ है। दोस्तों मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने अपना एक नया प्रोग्राम तो निकाल दिया जिसका नाम है sparsh. दोस्तों क्या ये आगे सक्सेसफुल हो पाएगा, देखने वाली बात ये होगी, क्योंकि जितने यूजर्स, जितने pensioners, जितने फैमिली पेंशनर इस प्रोग्राम को टेस्ट करेंगे उसका रिजल्ट ही हमें बताएगा कि ये सक्सेसफुल होगा या फिर अनसक्सेसफुल होगा। दोस्तों sparsh का एक मुख्य उद्देश्य क्या है? इसका एक मुख्य उद्देश्य है कि जो एक्सटर्नल सोर्सेज हैं, जो आपकी पेंशन एक्सटर्नल सोर्सेज के पास जाकर बीच में जो समय लेती थी फिर आपके बैंक अकाउंट में आती थी, उस समय को ख़त्म कर दिया गया है। जो एक्सटर्नल सोर्सेज थे जैसे सीपीपीसी या फिर और भी डिफरेंट सोर्सेज थे, उन सबको ख़त्म कर दिया है और एक सॉफ्टवेयर बनाया गया है। उस सॉफ्टवेयर के थ्रू डायरेक्ट सही समय पर आपकी पेंशन क्रेडिट कर दी जाएगी आपके बैंक अकाउंट में। अब इतना टाइम नहीं लगेगा पेंशन क्रेडिट होने में, चाहे वो पेंशनरों की हो या फिर वो फैमिली पेंशनरों की हो। दोस्तों इस सॉफ्टवेयर को दो तरीके से डिजाइन करा गया है sparsh को। एक करा गया है सिस्टम वेब पोर्टल, जिसमें आप ऑनलाइन सर्फिंग करके साइट डालकर लॉगिन आईडी डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे और अपनी पेंशन की डिटेल आप देख पाएंगे। दूसरा है सर्वर। पहले जो आपकी डिटेल्स हैं, पेंशन की डिटेल हो गई, सर्विस पेंशन हो गई, या जो भी जितनी भी डिटेल्स हैं पेंशन से रिलेटेड, वो एक सर्वर पर अपलोड होगी। एक मेन सर्वर बनाया गया है, उस सर्वर पर आपकी सारी चीज़ें अपलोड होंगी और जब वो अपलोड हो जाएंगी फिर वो प्रोसेस होंगी। दोस्तों जब वो सारी चीज़ें प्रोसेस हो जाएंगी उसके बाद एक कमांड के थ्रू, एक सॉफ्टवेयर कमांड के थ्रू आपकी पेंशन सही टाइम पर आपके बैंक अकाउंट में डाली जाएगी। दोस्तों अभी जैसे मैंने आपको बताया कि अभी ये प्रोसेस में है, तो धीरे-धीरे इस प्रोसेस को कंप्लीट करा जाएगा। हो सकता है कि इसके बीच में कईयों को पेंशन देरी से मिले या सही समय पर मिल जाए। अभी इसका काम धीरे-धीरे चल रहा है आगे।
दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया, इसका एक मुख्य उद्देश्य है कि एक्सटर्नल सोर्सेस को ख़त्म करना। डायरेक्ट जो पेंशन है इस सॉफ्टवेयर के थ्रू डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगी, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। दोस्तों, इसका एक मुख्य उद्देश्य एक और रहेगा कि जो भी आपके ग्रीवांसेस हैं, जो भी आपकी शिकायतें हैं पेंशन पर, वो आसानी से ये सुनेगा और उसका जो समाधान है, जो भी इंफॉर्मेशन है जो आपको देनी है, इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से आपको जल्दी पता लग जाएगी। तो इसमें भी इतना टाइम नहीं लगेगा, यानी शिकायतों का जो निवारण है वो भी इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से कराया जाएगा। दोस्तों, इसका एक और मुख्य उद्देश्य रहेगा कि जो भी आपकी डिटेल्स हैं वो सर्वर पर तो अपलोड होंगी, उसके माध्यम से आप वेब पोर्टल पर भी देख पाएंगे। दोस्तों, इस sparsh सॉफ्टवेयर सिस्टम में दो बैंकों को एक मुख्य आधार बनाया है। इन बैंकों को शामिल करा गया है इस सॉफ्टवेयर में। एक बैंक है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और दूसरा है पंजाब नेशनल बैंक। इन बैंकों का भी हस्तक्षेप रहेगा इस सॉफ्टवेयर पैकेज में। तो दोस्तों, इन दोनों बैंकों ने बड़ी भूमिका निभाई है इस sparsh सॉफ्टवेयर पैकेज को चलाने में। दोस्तों, जैसा आपको पता है कि जो आपकी पेंशन है वो कई चरणों से होकर गुजरती थी, तब आपको पेंशन क्रेडिट होती थी। दोस्तों, अब ये पूरा काम संभालेगी पीसीडीए। पीसीडीए ही sparsh के थ्रू आपकी पेंशन क्रेडिट करेगी आपके बैंक अकाउंट में। दोस्तों, अब आप देखिएगा कि गलती की संभावनाएं बहुत कम होगी, गलतियां आपको मिलेगी नहीं, क्योंकि एक पूरा सॉफ्टवेयर पैकेज ही, पूरा कंप्यूटराइज सिस्टम ही आपकी पेंशन क्रेडिट करेगा आपके बैंक अकाउंट में। तो दोस्तों, आगे देखने वाली बात होगी कि पेंशन में कितनी गलतियां होती हैं या कितनी गलतियां नहीं होती हैं। जो मैनुअली काम करता है उसकी ज़्यादा गलतियां होती हैं या जो कंप्यूटराइज सिस्टम करेगा उसकी ज़्यादा गलतियां होंगी। तो दोस्तों, जब हम इसे धीरे-धीरे देखेंगे, समझेंगे sparsh को, जैसे जैसे इसका यूज़ आगे बढ़ेगा, तब हमें आगे पूरा क्लियर पता लगता रहेगा कि कैसा बनाया गया है ये sparsh सॉफ्टवेयर पैकेज। दोस्तों, sparsh जो बनाया गया है ये बेसिकली पेंशनरों के लिए, फैमिली पेंशनरों के लिए बनाया गया है डिफेंस के, कि उन्हें कहीं भी जाना ना पड़े, वो अपनी सारी इंफॉर्मेशन एक वेब पोर्टल पर देख सकें एक सर्वर के द्वारा। तो सबसे महत्वपूर्ण ये बात है कि जो पेंशनर है, फैमिली पेंशनर है, वो एक वेब पोर्टल पर अपनी सारी इंफॉर्मेशन देख सकते हैं पेंशन से रिलेटेड। इसलिए sparsh को डिज़ाइन करा गया है। sparsh के थ्रू पेंशनर, फैमिली पेंशनर आगे आने वाले टाइम में अपनी रिपोर्ट्स भी निकाल सकते हैं। आप अपना डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट भी भर सकते हैं। आप मंथली रिपोर्ट जनरेट कर सकते हैं पेंशन से रिलेटेड।
दोस्तों, ये सब चीज़ें एक सॉफ्टवेयर पैकेज के थ्रू होंगी जिसका नाम है sparsh. दोस्तों, sparsh में कुछ खामियां भी हैं। दोस्तों, जैसा आपको पता है कि अभी धीरे धीरे ये प्रोसेस हो रहा है, पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हुआ है sparsh. अभी इसमें डेटा अपलोडिंग का काम चल रहा है। जो पेंशनरों का डेटा है, फैमिली पेंशनरों का डेटा है और भी जो बहुत सारी चीज़ें हैं वो अपलोड हो रही हैं एक सर्वर पे। दोस्तों, सारी चीज़ें आप देख तो सकेंगे सिस्टम पे। तो दोस्तों, ये sparsh जो है वो ज़्यादातर उन लोगों के लिए बनाया गया है जो नेट यूज़ करते हैं, जिन्हें पता है कि किस तरीके से हमें यूज़ करना है और किस तरीके से हम इसका लाभ ले सकते हैं। लेकिन उन पेंशनरों के लिए, फैमिली पेंशनरों के लिए दिक्कत है जो सिस्टम चलाना नहीं जानते, जो यूज़ करना नहीं जानते। तो दोस्तों, उनके लिए थोड़ी सी परेशानी है इस सिस्टम को समझना, sparsh को समझना। दोस्तों, और भी कई पेंशनर है, फैमिली पेंशनर है जो दूर दराज इलाकों में रहते हैं, गांवों में रहते हैं, वहाँ पे इंटरनेट की सुविधा नहीं है। तो दोस्तों, उनके लिए भी दिक्कत है sparsh को समझना। वो कहाँ से पता लगा पाएंगे कि हम कहाँ से देखें अपनी डिटेल्स पेंशन से रिलेटेड। तो दोस्तों, उनके लिए भी थोड़ी दिक्कत है। दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया कि अभी प्रोसेस का काम चल रहा है sparsh का। दोस्तों, इससे डाटा लीक होने का खतरा है। जो हैकर्स हैं वो डाटा लीक कर सकते हैं पेंशनरों का, फैमिली पेंशनरों का। दोस्तों, एक थोड़ा सा ये भी वीक पॉइंट है। तो पूरी सिक्योरिटी के साथ, पूरी कीज के साथ, सर्वर कीज हैं जो, उनका यूज़ करके पूरी अच्छी तरीके से इस सॉफ्टवेयर को यूज़ करना है आगे आने वाले टाइम में, ताकि भविष्य में इस सॉफ्टवेयर का कोई गलत उपयोग ना कर पाए।
दोस्तों, कई पेंशनरों ने मेरे को कमेंट में पूछा, कॉल भी किया कि जो sparsh है ये पेंशन बढ़ाने का काम करता है। दोस्तों, sparsh एक डिजिटल सॉफ्टवेयर पैकेज है, ये पेंशन बढ़ाने का काम नहीं करता है। पेंशन बढ़ाने का काम, पेंशन रिवीजन का काम, पेंशन टेबल बनाने का काम, ये सब सरकार का है। सरकार ऑर्डर पास करेगी। पेंशन रिवीजन का अगर ऑर्डर पास होता है तो इसका अपडेशन हर एक ऑफिस में जाएगा। तब जब आपकी पेंशन रिवाइज हो जाएगी तो उसकी डिटेल sparsh के सर्वर पर अपलोड होगी।
लेकिन sparsh आपको कहीं से भी आपकी पेंशन बढ़ाने की सूचना नहीं देता, ना ही इस सॉफ्टवेयर पैकेज से आपकी पेंशन बढ़ती है। सरकार आपकी पेंशन बढ़ाएगी, sparsh नहीं बढ़ाएगा। sparsh सिर्फ एक डिजिटल सॉफ्टवेयर है। इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से आप सारी पेंशन से रिलेटेड डिटेल्स देख सकते हैं और समझ सकते हैं।
तो दोस्तों, ये मैंने आपको बताया sparsh से रिलेटेड कुछ चीज़ें। तो दोस्तों, इसके रिगार्डिंग आपको कुछ पूछना है तो डायरेक्ट आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं। कुछ भी चीज़ आपको समझ नहीं आती है तो डायरेक्ट आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं। sparsh का काम अभी धीरे धीरे आगे चल रहा है, अभी पूरा फाइनल नहीं हुआ है। तो दोस्तों, आप लाइक करें वीडियोस को और शेयर करिए। Thank you very much.